Hello friends, I am from Pathak tutorial. I hope you all are well. So मैं इस ट्यूटोरियल में btech सेकंड सेमेस्टर की मैथ्स का एक चैप्टर बता रहा हूँ जो कि है Partial Differential Equation. तो आइए जानते हैं कि इसको फर्स्ट टॉपिक है हमारा formation of partial differential equation. तो इसमें हमारा फर्स्ट जो है ये हमारा formation of partial differential equation. इसमें हमारे टू पार्ट्स आते हैं। पहला है हमारा एलिमिनेशन ऑफ आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, ये हमारा फर्स्ट है। और सेकंड है हमारा एलिमिनेशन ऑफ आर्बिट्रेरी फंक्शन। इसका मतलब ये है कि हमें Partial Differential Equation को फॉर्म करने के लिए हमें दो रूल को फॉलो करना पड़ेगा। फर्स्ट रूल जो है हमारा है वो है हमारा एलिमिनेशन ऑफ आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, मतलब जो भी हमें क्वेश्चन में आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है हमें उसे हटाना है, उसे एलिमिनेट करना है। और क्वेश्चन इस हिसाब से भी हो सकता है, हमें क्वेश्चन में आर्बिट्रेरी फंक्शन दिया हुआ होगा, हमें उस फंक्शन को एलिमिनेट करना होगा Partial Differential Equation में से। तो कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल्स मैं आपको बता देता हूँ क्वेश्चन करने से पहले, इसको इंपॉर्टेंट मान लेना। ये हमारा इंपॉर्टेंट सिंबल्स जैसे कि आप सबने पहले भी पढ़ा होगा पहले चैप्टर्स में कि del z by del x को हम p से डिनोट करते हैं, p, और del z by del y को हम q से डिनोट करते हैं, और del square z by del x square को हम करते हैं r से डिनोट, और del square z by del x del y को हम करते हैं s से डिनोट, और del square z by del y square को हम करते हैं t से डिनोट। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल्स।
4। ये आप याद कर लोगे तो आपको इजी रहेगा क्वेश्चंस में Partial Differential Equation को फॉर्म करने में। तो आइए हम क्वेश्चन करते हैं। अच्छा तो फोटो खींच रही है,
वही तो कह रहा हूँ।
ला पास। तो आइए क्वेश्चन करते हैं। Question number first हम ले लेते हैं z equal to में x plus a into में y plus b, where a and b are arbitrary constant। तो a और b जो है हमारे इस क्वेश्चन में ये आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, तो हमें एलिमिनेशन ऑफ आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को फॉलो करके इसको रिमूव करना पड़ेगा। तो आइए हम करते हैं। हम इसके रूल क्या है पहले तो मैं आपको ये बता दूं। स्टार्टिंग इसका, जैसे जो भी हमें गिवन है, जो भी हमें गिवन इक्वेशन है, हमें इसे फर्स्ट मानना है। फर्स्ट स्टेप हमारा यही है कि हमें गिवन इक्वेशन को हमें फर्स्ट लेट करना है, हमने कर लिया। उसके बाद हमें करना है partially differentiating of equation 1 with respect to x, with respect to x। अब हमें विद रिस्पेक्ट टू x करना है, तो हम इस इक्वेशन को इक्वेशन नंबर फर्स्ट को पार्शियली डिफरेंशिएशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x। तो del z by del x equal to में del by del x x plus a into में y plus b। मैंने x plus ए के आगे ये इसलिए लगाया है क्योंकि Partial Differential Equation सिर्फ उसी के साथ लगता है। जैसे x है यहाँ पे तो x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तभी हमने यहाँ लगाया, हम यहाँ नहीं लगा सकते क्योंकि ये हमारा कांस्टेंट टर्म हो गई। तो आगे करते हैं। अब मैंने आपको इंपॉर्टेंट सिंबल्स में बताया था कि del z by del x हमारा p होता है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं del z by del x जो है हमारा, हम यहाँ पे लिख सकते हैं p equal to में, अब हम इसको पार्शियल डिफरेंशिएशन करेंगे तो 1 आएगा, इनटू में हमारा आएगा y plus b, तो p equal to में y plus b आया है, तो इसको हम सेकंड मान लेंगे।
अब हमें एक बार हमने partial differentiation with respect to x किया था फर्स्ट इक्वेशन को, अब हम फर्स्ट इक्वेशन को ही पार्शियल डिफरेंशिएटिंग करेंगे विद रिस्पेक्ट टू y। तो आइए करते हैं partially differentiating of equation first with respect to y। अब y के रिस्पेक्ट में करना है तो करते हैं del z by del y equal to में x plus a को ऐसे ही रहने दिया क्योंकि ये कांस्टेंट टर्म हो गया। अब del by del y into में y plus b, तो del z by del y equal to में x plus a रहने देंगे हम, और ये हमारा हो गया 1। जब ये पार्शियल डिफरेंशिएशन होगा तो 1 हो जाएगा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट सिंबल से बताया था मैंने, del z by del y को हम क्या लिख सकते हैं, del z by del y को हम लिख सकते हैं q से डिनोट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे q equal to में x plus a, हमने इसे थर्ड मान लिया। एक p की वैल्यू जब हम partial differentiation with respect to x करते हैं तो p की वैल्यू आई, हमने उसे सेकंड मान लिया। एक बार partial differentiation with respect to y करते हैं तो जो भी आंसर आया हमने उसे थर्ड माना है। अब हमें क्या करना है, सिंपल सी बात है, y plus B और x plus a हमें यहाँ पे दिख रहे हैं, y plus B और x plus a। हमें क्या करना था, आर्बिट्री कांस्टेंट हटाना था, तो आर्बिट्री कांस्टेंट यहाँ पे है। अगर हम इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दे तो हमारा आर्बिट्री कांस्टेंट इजीली रिमूव हो जाएगा, इजीली एलिमिनेट हो जाएगा। तो हम आइए रिमूव करते हैं। तो by equation first, second and third होगा, तो z equal to में हमने x plus a की वैल्यू फर्स्ट में पुट कर देंगे। x plus a की वैल्यू हमारी है q, q put कर दी। अब y plus b की वैल्यू है हमारी p, y plus b की जगह हम p put कर देंगे। यहाँ पे हमने पुट कर दिया p, तो ये हमारा आंसर है। देखिए जैसा कि हम देख सकते हैं कि हमने आंसर में से a और b को रिमूव कर दिया है। It means elimination of arbitrary constant. P और Q की वैल्यू में आ गया, इसका मतलब ये हमारा आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर 1 में समझा दिया है जो कि एलिमिनेशन ऑफ आर्बिट्री कांस्टेंट का है। आइए क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको बता दूं जो कि हमारा एलिमिनेशन ऑफ आर्बिट्री फंक्शन का है। तो आइए क्वेश्चन नंबर सेकंड जो कि हमारा आर्बिट्री फंक्शन का है, हमें क्वेश्चन गिवन है z equal to में function of x square minus y square, ये हमारा क्वेश्चन है। हमें मैंने बताया था आपको कि हमें जो गिवन इक्वेशन है, जो भी हमें गिवन है इक्वेशन, हमें उसे फर्स्ट हमें उसे फर्स्ट पुट करना है, कर लिया फर्स्ट। अब सेकंड स्टेप मैंने बताया था कि पार्शियली डिफरेंशिएशन करना है, तो आइए partially differentiating of equation 1 with respect to x, x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये होगा हमारा del z by del x equal to में फंक्शन को करेंगे तो f dash x square y square ये हो जाएगा। और अब हम ब्रैकेट के अंदर वाले को पार्शियल डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा del y del x into में x square minus y square. तो अब इसको करते हैं आगे simplify, del z by del x equal to में हम इसको करेंगे एक्स स्क्वायर को करेंगे, वाई को नहीं करेंगे क्योंकि वाई कांस्टेंट है हमारे लिए। तो हम इसको करेंगे तो 2x into में f dash x square y square हमारा एज it is. हमें इसे फर्स्ट मान लेना है, सॉरी इससे हमें सेकंड लेट करना है। अब हमें अगेन पार्शियली डिफरेंशिएशन करना है, partial differentiation of equation first with respect to y। तो del z by del y माना हुआ, पहले तो फंक्शन का कर दिया f dash x square y square, अब ब्रैकेट के अंदर वाले को करेंगे तो हम del z by del y into में x square minus y square. इसमें हमारा y है यहाँ तो एक्स स्क्वायर हमारे लिए कांस्टेंट है, माइनस वाई स्क्वायर को हमें पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है। तो del z by del y equal to में इसका करेंगे तो माइनस 2y into में f dash x square y square as it, इसे हमें थर्ड मान लेना है। तो अब हम ऐसा क्या करें जो हमारा फर्स्ट इक्वेशन जो हमें गिवन इक्वेशन है उससे तो हमारा आर्बिट्री फंक्शन हट जाए, आर्बिट्री फंक्शन f जो है हमारा वो हट जाए। तो हम क्या करेंगे, अब हमने अब by equation second and third, by equation second and third में हम ऐसा क्या करें जो हमारा ये जो फंक्शन है, दोनों में जो फंक्शन है ये हमारा रिमूव हो जाए। तो हम क्या करते हैं, इसमें सेकंड को डिवाइड कर देते हैं थर्ड से, del z by del x upon में del z by del y तो यहाँ हो जाएगा हमारा 2x f dash x square y square, इसकी वैल्यू है हमारी माइनस 2y F dash. मैंने आपको बताया था हमें आर्बिट्री फंक्शन हटाने के लिए हमने डिवाइड किया इन दोनों को, तो ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो गए, 2 से 2 कैंसिल हो गया, हमारा बच्चा अब del z by del x, del z by del y equal to में माइनस एक्स बाय वाई। तो इसे यहीं पे कर लेते हैं आगे। तो जैसे मैंने आपको बताया था del z by del x को इंपॉर्टेंट सिंबल में मैंने आपको क्या बताया था, del z by del x को हम लिख सकते हैं p, p से डिनोट कर सकते हैं। तो हम ऊपर लिख सकते हैं यहाँ पे p, और del z by del y को मैंने इंपॉर्टेंट सिंबल में बताया था आपको, del z by del y को q लिख सकते हैं। तो हमें यहाँ पे q लिख दिया, इक्वल टू में माइनस एक्स अपॉन में y। तो अब हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे अगर हम, तो हमारा आंसर आएगा y equal to में माइनस एक्स क्यू। हम इस माइनस एक्स क्यू को इधर ले आते हैं, एक्स क्यू प्लस में पी वाई इक्वल टू में 0। तो ये हमारा आंसर है। तो कुछ क्वेश्चंस मैं आपको प्रैक्टिस के लिए देता हूँ, question number first, second, third, fourth, fifth. तो आप ये नोट कर लीजिए, आप इन क्वेश्चन को प्रैक्टिस करके देखिए। अगर इस क्वेश्चन में कहीं भी आपको डाउट आए तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको
अपनी ईमेल दे देता हूँ।
amanpathak547@gmail.com आपको डिस्क्रिप्शन में इजीली अवेलेबल है, तो देख लीजिए, आप प्रैक्टिस करिए। और अगर प्रैक्टिस में कहीं भी डाउट हो तो आप मुझे ईमेल करिए, तो मैं आपको उसकी वीडियो बना के दोबारा यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा, आप देख लेना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन करिए, मैं जानता हूँ ये क्वेश्चन करने के बाद आपको कहीं भी डाउट नहीं रहेगा। ये क्वेश्चंस 5 जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक से, formation of partial differential equation से। तो thank you.
Thank you for listening and watching this video.